नमस्कार दोस्तों, इनकी age thirty five years plus seven month के आसपास की हो चुकी है। इनके कुछ सवाल है। मेरा डिवोर्स कब तक होगा ये कोई नहीं बता पाता। भारतीय कानून व्यवस्था में जो लचरपन है इसका जवाब आपको सही कोई नहीं दे पाएगा। हाँ, आने वाले समय में एक बहुत बड़ा कट नजर आ रहा है, एक आध साल के अंदर, एक आध दो साल के अंदर। वो कट हो सकता है आपका सेटलमेंट कराए, वो भारी नुकसान आपके जीवन में दिखा रहा है। तो हो सकता है आप दोनों के म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में आपको पैसा देना पड़े, और ऐसा कई लोगों के जीवन में मैंने देखा है, इस तरह के कट होते, वो लोग पैसा देते और रिलैक्स होता है। तो आपके जीवन में भी वो दिख रहा है तो आपको पता चल जाएगा। दूसरी शादी कब तक होगी वो मैं बताऊंगा आपको, जीवन रेखा पर आऊँगा तब। जिससे मेरा अफेयर चल रहा है उसी से दूसरी शादी होगी, इसकी भी जानकारी मैं नहीं दे पाऊंगा। हाँ, आपकी शादी की एज जरूर मैं बताऊंगा आपको। मेरा अपना मकान कब तक होगा, मुझे लगता है एक आध साल के अंदर हो सकता है आप मकान खरीदने वाले हो। मुझे इस तरह के योग बदलाव वाला स्थिति दिख रहा है आपके जीवन में, और वो मैं पाम पे दिखाऊंगा। विदेश योग हंड्रेड परसेंट आपके हाथ में विदेश योग है। डिवोर्स के केस में काफ़ी परेशानी चल रही है और पैसा भी खर्च हो रहा है। एक राहु रेखा ने काटा हुआ है, इसके लिए आप पेन उठा रहे हो, पर ऐसी राहु रेखा आगे भी है आपको, उसका भी मैं पीरियड बताऊंगा। अब जब एनालिसिस करूंगा आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में थोड़ी सी भी ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है। ये जुपिटर माउंट अगर किसका भी खराब हो, उसके जीवन में पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं होती है। मैं इसका उपाय दूंगा, काफी पेन उठाओगे आप इन दोनों चीजों के लिए। इस पर मैंने पूरा एक वीडियो बनाया सरकारी पाम, आ, सरकार palmistry चैनल पर, उसे आप देख लेना, आपको पता चल जाएगा क्या-क्या स्थितियां निर्माण होती है। ये पाम पूरा स्क्वेरिश पाम है। ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फर्स्ट उंगली का फैलेंज नुकीला है तो कार्य के, कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, अच्छा है। जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मांसल है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है।
उंगलियों में अगर देखें तो जुपिटर की उंगली थोड़ी सी बड़ी है, तो ईगो प्रॉब्लम भी रहेगा, पर इतना नहीं, पर थोड़ा तो ईगो प्रॉब्लम का इश्यू रहेगा। इसे रोग समझिए और दूर रहने की कोशिश कीजिए। छोटी उंगली पता नहीं चल रहा है, पर अगर इस फोटोग्राफ के हिसाब से माने तो ये उंगली छोटी रह रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। अब चलते हैं इनके इंक लगे हुए पाम पर। जब बुध पर्वत पर बहुत सारी लाइनें हो तो व्यक्ति दो चार भाषाओं का जानकार होता है, सुंदर होता है, वाणी मीठी होती है, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलते हैं। यहाँ पर एक यश साइन भी बनी हुई है, तो व्यक्ति को यश भी प्राप्त होता है जीवन में। और ये एक ही साइन ऐसी है जो ओपन भी रहे तो भी फल देती है। यहाँ पर एक स्क्वायर साइन है, तो व्यक्ति का मल्टीसिटी का काम होता है जीवन में और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहता है। यहाँ पर भी एक स्क्वायर है। अब इनके साइनें देखने की कोशिश करते हैं। एक क्लियर कट साइन यहाँ पर बनी हुई है, काफ़ी अच्छी साइन है इनके हाथ में। खैर इनको पैसा जानना नहीं था तो इन्होंने ज़्यादा मेहनत भी नहीं की इस जगह पर। एक यहाँ पर भी है, ये अच्छी कंपनी में जॉब कर रहे और अच्छी पोस्ट पर है। ये ट्रायंगल बनता है, ये व्यक्ति को मन की इच्छा पूरी करवाता है। और आपने अफेयर वाली बात बोली, ये अगर लाइन 99% यहाँ अटक रही है तो ऐसे लोगों का लव मैरिज होता ही है। और ये लाइन इनके फोटोग्राफी में उतनी बहुत ज़्यादा शार्पनेस नहीं थी, अगर बहुत ज़्यादा शार्पनेस देते तो मैं एक एक चीज़ों को बाहर निकाल पाता। अब ये लाइन इस तरह से जॉइंट हो रही है, पर कई बार ये यहाँ पर स्टॉप होकर यहाँ से कोई दूसरी लाइनें निकलती है। तो ये जब स्पष्ट फोटो आता है तो बहुत अच्छी तरह से पता चलता है। ये अगर जॉइंट होती है तो आंतर्ज्ञातीय विवाह होता है व्यक्ति का। और ये लाइन तो मेरे हिसाब से जॉइंट काट रही होगी तो प्रेम विक्षेप भी होता है, पर ये अगर जॉइंट होती होगी तो प्रेम विवाह व्यक्ति का होता है। यहाँ पर विद्या रेखा बनी है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं।
कंटिन्यू फेट लाइनें बनी है तो बुढ़ापे तक इनकम जीवन में आती रहेगी और बुढ़ापा ज़्यादा इनकम वाला है इनका। ये जब दो फोर्क बनते हैं तो लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं, इस तरह का फोर्क हो तो। जुपिटर माउंट अति खराब, ऐसे लोग पारिवारिक और सांसारिक समस्याओं से त्रस्त ही रहते हैं। कंटिन्यू चलने वाली लाइन है, ये व्यक्ति को कंटिन्यू प्रोग्रेस देती है, प्लस खराब समय भी आए तो व्यक्ति का नाम खराब नहीं होता। ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज इस लाइन का है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति में पाए जाते हैं। अंदरूनी मंगल काफ़ी उत्तम है तो शारीरिक ऊर्जा भरपूर होती है। हाँ, इनमें एक माइनस पॉइंट जरूर होता है, टीनेज में और जवानी में ये लोग अपशब्दों का अच्छा खासा प्रयोग करते हैं, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कम जरूर होता है पर निकलता नहीं। और शरीर की ऊर्जा अति उत्तम रहती है, अति उत्तम, एक स्पोर्ट्स टाइप की ऊर्जा रहती है, स्पोर्ट्स पर्सन टाइप की। यहाँ पर देखें तो बाहरी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलोगे एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। ये जो लाइन है, ये लाइन कभी ना कभी आपको पिता की ओर से, भाई की ओर से या जीजा की ओर से आर्थिक कष्ट का सामना करना पड़ेगा आपको, या रेवेन्यू डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर होते हैं उनके द्वारा जीवन में कष्ट आता है। ये अगर पैरेलल लाइन होगी माइंड लाइन के पास तो नींद से रिलेटेड इश्यू रहेगा आपका। अब आपने फॉरेन सेटलमेंट देखिए, आपकी जीवन रेखा पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है, आपकी फेट लाइन आगे चलकर सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। जीवन रेखा से भी ये रेखा चंद्र पर्वत पर जा रही है और यहाँ पर देखिए ट्रायंगल भी है, और एक ट्रायंगल नहीं, एक यहाँ पर भी ट्रायंगल बना हुआ है। ये व्यक्ति को कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। और ये स्क्वायर व्यक्ति को सच्चाई पसंद इंसान बनाता है, इनको झूठ पसंद नहीं आता। तो आपके विदेश के योग तो हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट। या विदेश से धन प्राप्ति या विदेश सेटलमेंट, दो में से विदेश सेटलमेंट मुझे ज़्यादा दिख रहा है आपके हाथ में। अभी काफ़ी बड़ी कंपनी में ये जॉब कर रहे हैं।
और ये जो लाइन है ये भी यात्राएं भरपूर करवाती है। शुक्र व्यवस्थित है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, लग्जरियस लाइफ का शौक, ये सारा व्यक्ति पूरा करता है। शुक्र पर्वत जब आपका अच्छा होता है। अब इनकी हृदय रेखा पे चले तो हृदय रेखा यहाँ से स्टार्ट हो रही है। तो शनि पर्वत से जब हृदय रेखा शुरुआत होती है तो व्यक्ति में तीन लक्षण पाए जाते हैं। एक तो सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, सेकंड कामुक भावना, और तीसरी चीज़ रहती है कभी-कभी फिजिकल बनना, यानी हाथ पैर उठाना। और ये जो लाइन है ये मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये लाइन है माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में, और ये फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और सन लाइन इस तरह की हो तो ये हार्डवर्क कराती है। माइंड लाइन को देखें तो दो तीन टुकड़ों में चल रही है। जब भी ये टूटती होगी कोई ना कोई तकलीफ आती है, पर यहाँ एजिंग करना थोड़ा हार्ड होता है। और यहाँ से अगर गिने इस माइंड लाइन को तो सीधी चलकर आगे घुमाओ लेकर नीचे जा रही है, तो लगभग पचास बावन के आसपास आप थोड़े से धार्मिक ज़्यादा बन जाओगे। आप बाहर वालों के लिए उत्तम होते हैं, घर में एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते हैं, ये इनका माइनस पॉइंट रहता है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी इमेजिनेशन पावर बढ़ेगा, सपने बढ़ते जाएंगे और धार्मिकता बढ़ती जाएगी। अब आते हैं जीवन रेखा पर। एक आपके जीवन में बदलाव आया होगा पच्चीस के आसपास, घर बदला होगा, शहर बदला होगा या देश बदला होगा। उसके बाद इसी पीरियड के आसपास एक राहु रेखा ने भी काटा था, तो या तो कोई ना कोई तकलीफ आई होगी आपको सत्ताईस के आसपास। फिर इस लाइन ने आपके जीवन में सहनाई बजाई, ये इकतीस में इस पॉइंट पर आपकी शादी हुई। अब ये लाइन ऐसे लगता है जैसे राहु रेखा काट रही है, पर बहुत बार कई लोगों के हाथों में मैंने ये फ़र्क देखा है, ये लाइन यहाँ रुक जाती है और दूसरी लाइन यहाँ से निकलती है, तो ऐसा लगता है कि जैसे ये लाइन राहु रेखा है। उसके बाद अभी वर्तमान में आपको ये राहु रेखा परेशान कर रही है, और उसके बाद ये राहु रेखा पूरी होते ही एक बदलाव आपके जीवन में यहाँ पर शो हो रहा है। तो ये आपको या तो घर बदलोगे, शहर बदलोगे या देश बदलोगे। तो मुझे लगता है छत्तीस के आसपास हो सकता है आप मकान खरीद लो, क्योंकि आपका सवाल भी है।
और एक लाइन आपको उसके बाद जस्ट आएगी, या आपको 37 के आसपास परेशान करेगी। और एक 39 में भी आपकी रेखा दिख रही है। अब कई बार ऐसा होता है कि ये लाइन माइंड लाइन को ही टच करके अटक रही है। मैं इसका क्लोजअप लूँगा, ये 39 के आसपास अगर ये माइंड लाइन पर स्टॉप होती होगी तो ये शादी या रिलेशन कराएगी। और एक लाइन यहाँ पर 42, 43 के आसपास टच कर रही है और ये तो 100% माइंड लाइन पर टच कर रही है, तो ये तो शादी के पूरे योग दिखा रही है आपके जीवन में। अब आपका क्लोजअप भी है मेरे पास, उसको देखते हैं। ये देखिए, ये छोटी सी राहु रेखा ये आपको वर्तमान में परेशान कर रही है। उसके बाद ये एक और राहु रेखा आएगी। उसके बाद ये रेखा इस फोटोग्राफ के हिसाब से मैं देखूं तो मुझे लगता है ये काट के आगे जा रही है, तो ये राहु रेखा ही समझिए आप इसको। और ये रेखा 100% टच कर रही है माइंड लाइन को, तो ये 42 के आसपास आपकी मैरिज यहाँ पर क्लियर कट दिख रही है। फिर उसके बाद ये 48 के आसपास एक राहु रेखा है और नियर एंड डियरर की डेथ है। उसके बाद 50 में एक छोटी सी राहु रेखा है, एक 53 में राहु रेखा प्लस ऑफशूट है और यहाँ पर भी नियर एंड डियरर की डेथ है। फिर 55 में यात्रा है और 59 में एक और राहु रेखा है। बस उसके बाद कोई राहु रेखा आपके जीवन में नहीं है, सारे ऑफशूट ही है। शुरुआती जीवन में 5 साल में एक ऑफशूट है, उसके बाद 4 साल में, उसके बाद 3 साल में, या आपको कोई ना कोई अच्छा काम, और उसके बाद भी ऑफशूट कंटिन्यू है। तो बुढ़ापा आपका बहुत अति सुंदर फाइनेंशियली है, वो आपकी धन रेखा पर भी शो हो रहा है। और एक ट्रायंगल यहाँ पर भी है, देखिए ये 100% विदेश सेटलमेंट का पाम है, 100%। अब आपके कट को देखें तो एक कट 28 के आसपास आपको लगा होगा, ये कोई ना कोई खर्चा आपको जीवन में आया होगा। अब ये कट देखिए, मैं इसको, इस कट को यहाँ पर अच्छी तरह से शो करवाता हूँ।
ये देखिए, ये बहुत बड़ा कट है और ये लगभग थर्टी सिक्स एंड हाफ पर है। थर्टी सिक्स एंड हाफ पर आपको बड़ा आर्थिक नुकसान जाएगा। तो ऐसा जिनके केस चलते हैं तो ऑफ द कोर्ट यानी कोर्ट के बाहर जो सेटलमेंट भी होती है, कई जगह पर मैंने देखा ये, और उनके हाथ में इस तरह से कट पाया जाता है। तो हो सकता है इस पीरियड में आप अच्छा खासा आर्थिक कोई ना कोई नुकसान उठाओगे आप, या तो डिवोर्स के केस में उठाओगे जो आपकी पत्नी है उसको देने में, या कोई और नुकसान जाएगा। पर आप तो जॉब कर रहे हो तो नुकसान जाने का सवाल आता नहीं, पर ये यहाँ पर ये आपको बड़ा आर्थिक नुकसान शो कर रहा है। फिर उसके बाद देखें तो एक चालीस के आसपास है, एक छोटा सा ही है नुकसान, कोई बड़ा नहीं है। एक फोर्टी वन के आसपास है, ये थर्टी नाइन पकड़िए, ये फोर्टी वन के आसपास पकड़िए। और यहाँ से आपके जीवन में ग्रोथ चालू होगी बहुत ज़्यादा, और ये एज होगी फोर्टी एट के आसपास। और उसके बाद कोई देखने की ज़रूरत नहीं है, अप टू बुढ़ापे तक भरपूर धन रेखा है, मल्टीपल जगह से इनकम चालू होगी। अब आपका धन रेखा का जो फोटो है वो इतना शार्प आया नहीं है जितना चाहिए, क्योंकि आपको मनी मैटर को जानना नहीं था। पर इस फोटोग्राफ में जो जो मुझे दिख रहा है मैं एक अंदाज़ा दे रहा हूँ। यहाँ तक आपकी फेट लाइन बहुत अच्छी है, ये थर्टी वन से लेकर थर्टी नाइन तक। उसके बाद यहाँ एक्सपेंसिव फेट लाइन है अप टू फोर्टी सिक्स तक। फोर्टी सिक्स के बाद एक और धन रेखा निकल रही है, ये तो चल ही रही है, और उसके पहले भी दूसरी दूसरी धन रेखाएं निकल रही है फोर्टी वन के आसपास, फोर्टी टू के आसपास। तो मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते जाएंगे और इस किसी पीरियड के आसपास आप विदेश चले जाओगे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये देखिए इस वीडियो में इधर भी अगर देखें तो ये लाइन क्लियर कट यहाँ टच कर रही है, और उसके बाद एक राहु रेखा भी है शादी के बाद, जो दूसरे फोटोग्राफ में शो नहीं हो रही थी। और ये जो लाइन है ये भी ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं टच कर रही है, तो हो सकता है यहाँ पर भी कुछ पॉजिटिव आपके साथ हो।
और ये काट रही होगी तो इसे राहु रेखा ही गिनिए, पर ये तो हंड्रेड परसेंट ज्वाइंट हो रही है।